जो कहते हैं इस देश द्रम चंसेकर आजाद, अस्वाग उल्ला खाम, सदार पटेल, नितादी, बोस, मिसाइलमेन अब्दुल कलाम को आदर समांगते हैं तो ऐसे नोजावन से बिसेश कर मेरी गुजारी सोगी कि आज आज आपके अंदर राजनितिक चितना का संचार होना चाहिए आज आज आपको राजनिति पर चिंतन मंथन करना चाहिए जब आप दो घंटा ड्रीम 11 में बक्वास में चिंतन मंधन करते हैं अपना ब्रबाद करते हैं तो मेरा मनना है कि आपको दो घंटा राजनितिक पहलों पर चपचा करना चाहिए आप अगर भगत सिंग को मनने वाले इवा हैं, उनके विचारों को मनने वाले इवा हैं, तो आपको अलेक्टरल बॉंड पर चुप नहीं रहना चाहिए, आपको अलेक्टरल बॉंड पर सवाल करना चाहिए, यदि आप सच में भगत सिंग को मनने वाले इवा हैं, तो जार्खन की राजनिती ने करवट लिया है और जार्खन एक साधरन सा लड़का अपने विचारों के बलपार आपके बीच एक MP परत्यासी के रूप में खड़ा है अगर मेरी उम्र की बात सही जाएँ अगर हमारे उम्र के तकाजे को ख्याल लखा जाए तो सायद हम लोग मुख्या के परत्यासी के रूप में अभी अपने आपको नाम आने कि भाई अभी उम्र ही क्या है लेकिन आज परिष्थितियों ने आज हालात ने जारकन की समस्याओं ने लड़ते लड़ते आज हमें इस योगी बनाया कि आज हम एंपी में अपनी दावेदारी प्रस्तुत कर रहें और कर नहीं रहें दोनों दल में अपकी छुटा हुआ देखिये आज सुबा जारकन मुफ्ती मुर्चा वाले आज सुकी आलुचना नहीं करते हैं जाएएगा उनके पेज को पढ़ियेगा उनका बेटा का उनका भाई का उनका चच्चा का जराब मातों का चर्चा होता है आज सुबा लोगो पढ़ियेगा वाले उनके पत्यासी बोलने हमारा नाम ना ले वीडियाग सामने लेकिन पढ़ियेगा उनके पेज को जाकार उनके निशाने पर जराब मातों होता है दोनों राजनितिक दल चुकी देखिये वाले है तोनों अलग अलग है लेकिन पांक तो वहीं कर रहा है ज़िए पर काईश चोद्री जी की बात करें तो खुब संसाद पत्नी रमगार से वीडायक क्या मतलव है जनता से मुध्रापरसाधी की की बात करें तो तीन बार से वीडायक मंतरी अर लेदे के सारा प्रोपर्टी बट पिटाल के लिए बनाओं यहां जमीं लोग वहां लोग यहां लोग किसी दो छुपा नहीं है तो भले दोनों अलग दोल है लेकिन आई दोनों एक हो गया है जिवाई यहां कुछ भी हो जाए एरे तो में जीत चाहे हामें जीत इसे रहा अगर जित ओ तो कख्राय नेता पुलाई तो कियो ना जानों दखले रातो रात एक लाक कोन है एक लाकन सारी रातो रात चर्चा भी ले की परिनाम भते नाए भताय लेकिन रातो रात एक नेत्रत तो तैयर किये चुना में जीत ओग हार अरगो मैंने नहीं है देग जानिये उनकी प्रपटी को जानिये उनकी सोच को कि उनकी सोच क्या है सबसे पहले बाद दिवाओ साफ जान लो आज नारों से भारत भी सुफरन ही बनेगा न भारत महा सकती नारों से बनेगा भारत की फस द्सेए कमेल का मतलाब शपक्ञे पास सता भी सबती सबत्रेया लेगन अभी जो राज करंशी पताında कि कई हजार क्रॉर की प्रपटी सब की उस कई हजार क्रॉर में कई हजार परिबार पाले जा सकते थे की नहीं किसी की बात करे विधायकों की बात करे, संसदों की बात करे कई हज़ार खासकर धनवाद बुकारों की बात करे तो कई हज़ार करोर की इनकी संपत्थी है उस कई हज़ार करोर में कई हजार परिबार तो जरूर पाले जाते हैं कई हजार परिबारों का तो भरन पसंद जरूर होता कई हजार परिबारों का पेट तो जरूर भरता लेकिन सच में अगर वा जनता के हेटे सी है तो हम पहला संदेश देना चाहेंगे तो जैसा की सुचना मिला है और जैसा की जनता जानती है कि आपके पास आप सबों के पास कई हजार कोर की संपती है तो एक काम कीजिए चुकि आप अपने दम पर नेता नहीं बने है आप अगर नेता बने है तो जनता के विश्वास के कारण बने है तो आप एक काम कीजिए आप 5% 5% बहुत है ज्यादा सिजा 10% अपने संपती को रखिए बाकि जनता के बीच दान कीजिए हमां मानें आप जन परती थी है बिल्कुल अगर एक उनेता खली त्याद करेगा ना जी तहम बोल दरहे हैं